अमित शाह जितनी बार बिहार आ रहे हैं, हमारे प्रति लोगों का विश्वास बढ़ रहा है, लोगों का समर्थन देखने को मिल रहा है। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी की जो नीतियाँ रही हैं, जुमलाबाजी करने की, भ्रम की राजनीति की, उसकी पोल खुल चुकी है। अब बिहार के जनता, चाहे अमित शाह जी आ जाएं, चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आ जाएं, उस पर विश्वास नहीं करने वाली है। ये बिहार है, यहाँ पर उड़ती चिड़िया को लोग हल्दी लगाने का काम करते हैं। आने वाले समय में अमित शाह जी को भी हल्दी लगा करके लोग भेजने का काम करेंगे। लोग अब खोजते चल रहे हैं उन लोगों को जिन्होंने कहा था कि दरभंगा में एम्स का निर्माण हो गया है, दरभंगा में इलाज शुरू हो गया है। अब लोग खोज रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता और कार्यकर्ता को। लोग तो अब पूछ रहे हैं कि एक तरफ एक व्यक्ति है जो बिना हवाई अड्डा बने हुए हवाई जहाज़ उड़ाया है, दूसरा व्यक्ति है जो बिना एम्स का निर्माण हुए एम्स में लोगों का इलाज करवा रहा है।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Live Bihar में। मैं आपके साथ रूपम। देखिए, एक बार फिर से अमित शाह बिहार आने वाले हैं। बिहार के झंझारपुर में 16 तारीख को अमित शाह पहुंचने वाले हैं। अगर पीछे का ग्राफ देखा जाए तो जब भी अमित शाह बिहार आए हैं उसके बाद कुछ न कुछ बदलाव देखने को मिला है। एक बार फिर से अमित शाह झंझारपुर आने वाले हैं और ऐसे में क्या कुछ बदलाव होगा? जो विपक्षी दल हैं उनके, जो केंद्र में बैठे हुए हैं सरकार और उन, उनके जो विपक्षी दल हैं उन पर क्या कुछ असर पड़ेगा? लोकसभा का चुनाव आने वाला है और ऐसे में जनता को वह क्या संदेश देना चाह रहे हैं। हमारे साथ RJD के प्रवक्ता एजाज अहमद हमारे साथ जुड़े हुए हैं। एजाज अहमद जी, अमित शाह पहुंच रहे हैं फिर से एक बार बिहार में झंझारपुर में, क्या लग रहा है कि किस तरह से जनता को संदेश देंगे वो?
अमित शाह जितनी बार बिहार आ रहे हैं, हमारे प्रति लोगों का विश्वास बढ़ रहा है, लोगों का समर्थन देखने को मिल रहा है। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी की जो नीतियाँ रही हैं, जुमलाबाजी करने की, भ्रम की राजनीति की, उसकी पोल खुल चुकी है। अब बिहार के जनता, चाहे अमित शाह जी आ जाएं, चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आ जाएं, उस पर विश्वास नहीं करने वाली है। क्योंकि इन लोगों ने जिस तरह की राजनीति की है और जिस तरह से लोगों को ठगी का शिकार बनाया, यह स्पष्ट रूप से दिख रहा है। जब अमित शाह जी पहली बार आए पूर्णिया में तो बहुत हाइप बनाया गया, लेकिन पूर्णिया में जब इन्होंने भाषण शुरू किया तो हवा हवाई बातें की। इन्होंने बिना हवाई पट्टी का निर्माण हुए, बिना हवाई अड्डा का निर्माण हुए पूर्णिया से हवाई जहाज़ उड़ाने का काम किया।
अच्छा।
लोगों को समझ में आ गया कि ये हवा हवाई राजनीति करने वाले हैं और स्वयं अपने ही कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी जो वादा करती है वो जुमलाबाजी होता है। तो लोगों को पता चल गया कि भारतीय जनता पार्टी जो वादा करती है वो जुमलाबाजी होता है, जो बातें नहीं होती है उसको हवा हवाई हवा में रख करके कहीं ना कहीं जनता को भरमाने का काम करती है। उसी तरह से आप देखे होंगे मिथिलांचल के लोगों को जिस तरह से प्रधानमंत्री जी के स्तर से ठगने का काम किया गया, भ्रम में रखने का काम किया गया, और लोग अब खोजते चल रहे हैं उन लोगों को जिन्होंने कहा था कि दरभंगा में एम्स का निर्माण हो गया है, दरभंगा में इलाज शुरू हो गया है। अब लोग खोज रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के नेता और कार्यकर्ता को, ये लोग कहीं मिल ही नहीं रहे हैं। इन लोगों को पता चल चुका है कि लोग पकड़ करके इनका इलाज करवाना चाह रहे हैं दरभंगा एम्स में।
हॉस्पिटल कहाँ है?
और दरभंगा एम्स में जिस तरह से प्रधानमंत्री जी के स्तर से झूठ बोला गया, मिथ्या प्रचार किया गया और बात को परोसने का काम किया गया, इससे लोगों का विश्वास और पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री जी से भी समाप्त हो चुका है। लोग अब समझ चुके हैं।
अच्छा, झंझारपुर को चुना गया है,
देखिए, ये कहीं भी चुन लें, अब देश की जनता इनको चुनने वाली नहीं है, बिहार की जनता इनको चुनने वाली नहीं है। हाँ, ये चुन चुन करके लोगों को लदुआ भीड़ ला करके जमा कर सकते हैं, लोगों को अपनी बात सुना सकते हैं, लेकिन लोग बात सुनते कम हैं, इनके जुमलाबाजी को ज़्यादा लोग चर्चा का विषय बनाते हैं। लोग तो अब पूछ रहे हैं कि एक तरफ एक व्यक्ति है जो बिना हवाई अड्डा बने हुए हवाई जहाज़ उड़ाया है, दूसरा व्यक्ति है जो बिना एम्स का निर्माण हुए एम्स में लोगों का इलाज करवा रहा है। तो इस तरह की राजनीति करने वाली भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व किस तरह से झूठ परोस रहा है, किस तरह से लोगों के विश्वास को ठग रहा है।
क्या लग रहा है अब मतलब झंझारपुर में क्या झूठ परोसा जाएगा?
जाहिर सी बात है, इनके पास तो कुछ है नहीं, इनके पास कोई काम है नहीं, इन्होंने कोई काम किया नहीं है जनता और जनता के हितों के लिए और जनता के सवालों पर भारतीय जनता पार्टी कहीं नहीं है। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी को आने वाले समय में इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा और जो इंडिया इंडिया के प्रति लोगों का विश्वास है उसके कारण इनका कदम भी डगमगा चुका है और ये कहीं ना कहीं जो डगमगाए हुए कदम है उससे बिहार में अपने आप को संभालना चाहते हैं, लेकिन ये बिहार है, यहाँ पर उड़ती चिड़िया को लोग हल्दी लगाने का काम करते हैं। आने वाले समय में अमित शाह जी को भी हल्दी लगा करके लोग भेजने का काम करेंगे।
चलिए, तो आपने सुना कि यहाँ पर उड़ती हुई चिड़िया को हल्दी लगाने का काम किया जाता है। तो भाई जब अमित शाह भी यहाँ पर पहुँचेंगे तो उन्हें हल्दी लगाने का काम किया जाएगा। और साथ ही साथ इन्होंने ये भी कहा है कि जब जब अमित शाह यहाँ पर आए हैं तब तक हमारे प्रति जनता का विश्वास बढ़ा है, क्योंकि वो लोग सिर्फ जुमलाबाजी करते हैं और फिर बाद में जनता यह समझ जाती है और लोकसभा जो चुनाव है, चुनाव में उन्हें जनता दिखा भी देगी। चलिए अभी के लिए इतना ही, बने रहे Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।